नाजरीन एकरामी वो कहते हैं ना कि शोरत और काबियत इनसान को विरासत में नहीं मिलती बलके इसके लिए इसे दिन रात एक करना पड़ता है और अपने पैशन को आगे लेकर चलना होता है पाकिस्तान की मौझूदा टीम का एक बहुत बड़ा नाम और सितारा फखर जमान एक वो वक्ता जब फखर जमान के पास पहनने के लिए पैरों में जूता तत नहीं होता था लेकिन अब यही फखर जमान करोडों रुपए के बंगलों और लाखों रुपए की गारियों में इसके सिर्फ एक ही वज़ा है वो अपने पैशन पर पूरी तरह से तवज्जो देना और इस पर डट जाना यह वो पाकिस्तानी प्लेयर है जो कि अकैडमियों में क्रिकिट खेलने के बज़ाए मरदान के पसमानदा इलाकों में सख्त गर्मी के वक्त क्रिकिट खेलता था और ऐसे ही दक्के खाखा कर यह पाकिस्तान की इंटरनेशनल टीम में शामिल हो गया पिरियस ने अपना ऐसा नाम बनाया के बड़ी बड़ी अकैडमियों से निकलने वाले क्रिक्टर्ज ने भी ऐसा नाम कभी बनाने की सोची भी ना होगी फखर जमान 10 सप्रेल 1990 को खैबर पफटून खां के एरिया मरदान में पैदा हुए फखर इंतहाई गरीब दरीन घराने से तालुक रखते थे क्रिक्ट खेलने का शोक इन्हें बच्पन से ही था और ये बच्पन से ही क्रिक्ट खेलते आ रहे थे लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि जब इन्हें अपने घर के हला ठीक करने के लिए क्रिक्ट को छोलना पड़ा और फाखर मरदान से कराची चले गए और वहाँ पर इन्हों ने 2007 में पाकिस्तान नैवी को जॉइन कर लिया इसके बाद फाखर जमान पाकिस्तान बेरिया की अच्छी पोस्ट को अचीव करने में भी काम्याब हो गया फाखर नैवी में नहीं बलके पाकिस्तान क्रिक्ट टीम में है और इसी वज़ा से इन्हों ने फाखर जमान को पाकिस्तान नैवी की ड्यूटी से हटा कर इसे नैवी क्रिक्ट में एक प्रोफेशनल क्रिकटर के तोर पर आइद कर दिया और बतोर प्रोफेशनल प्लेयर 2008 में इनक और इंट्रस्ट को देखकर इन्हें पाकिस्तान सुपर लीग 2016 में लहोर कलंदर की टीम में जगा मिल गई और पीएसल में शोहरत और मकबूलियत हासिल करने के बाद ये पाकिस्तान के किट टीम में जगा बनाने में काम्याब हो गई 30 मार्च 2017 को इन्होंने वेस्टन डीज के खिलाव अपना पहले डव्यू मैच खेला और इसके बाद इन्हें चैंपियन्स टॉफी स्क्वार्ड में शामिल कर लिया गया और चैंपियन्स टॉफी के फाइनल में इन्डिया के खिलाव केलते हुए फखर जमान ने इस मैच में 33 सेंचरी बना डाली और इसके बाद फखर जमान की शोगरत और मकबूलित में दिन बाद दिन इजाफा होता चला गया और यहीं से ही इनकी क्रिकेट का अरूज शिरू हो गया और 8 जुलेई 2018 को अस्टेलिया के खिलाव केलते हुए फखर जमान ने T20 सिरीज में 91 रंज बनाए और पाकिस्तान को इस सिरीज जित्वाने में फखर जमान का बहुत बड़ा हाथ था इस मैच में इन्हें मैन आफ दी फैनल और मैन आफ दी सिरीज का भी आवाड दिया गया इसके बाद इन्होंने अपने क्रिकेट करियर में और भी बहुत ज़्यादा मैचिस खेले और बहुत बड़े बड़े अज़ाज अपने नाम किये नाजरीने करामी फखर जमान उस घरीब बाप का बेटा था जिसका बाप ये कभी नहीं चाहता था कि इसका बेटा क्रिकेट केले क्यूंके वो क्रिकेट को एक फजूल खेल समझता था और वो ये चाहता था कि इसका बेटा पढ़े लिखे ना के क्रिकिट में अपना टाइम वेस्ट करे लेकिन क्रिकिट का खेल फखर जमान की रगों में खून बन कर दोल रहा था और अपने पैशन में इतने ज़्यदा इंट्रेस्ट और हार्ड वर्किंग की वज़ा से आज फखर जमान ना सिरे पाकिस्तान में बलके पूरी दुनिया में शौरत की वुलंदियों पर है और ये पाकिस्तान का वेल नाउन क्रिकिट प्लेयर है अगर आप भी फखर जमान से प्यार करती हैं तो आपने इस वीडियो को लाइक लाजमी कर देना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल के आइकन को भी लाजमी प्रेस कर देना है